नमस्कार आप हिल्थ इंडिया देख रहे हैं अच्छे सेहत और बहतर स्वास्त के लिए हम क्या कुछ नहीं करते कभी कभी चोटी स्वास्ते समस्याएं आपके सारे जतन पर पानी फेर देती हैं यहीं नहीं कई लोगों को यह जानकारी ही नहीं होती कि कौन सी चीज आपकी स सेहत के लिए कितनी फाइदेमंद हैं अगर आप भी उन्हीं लोगों में से एक है तो फिक्र मत कीजिए पेश है आपके लिए सेहत मंद फलों सबजियों और अन्यखाद पदार्थों की लंबी फेरित केला केला ब्लड प्रशर नियंद्रित करने में आपकी मदद करने के सा साथ ही हड्डियों को मदबूत बनाता है यह रिदय की सुरक्षा भी करता है जामुन कैंसर की रोक्था में भी सहायक है यह रक्त में शरकरा के सत्र को नियंतुरत कर डायबिटीज में काफी लाबदायक सिद्ध होता है कब्ज होने और यादाश्ट कमजोर होने पर भी जा और वजन कम करने में भी सहायक होते हैं आम फ़लों का राजा आम पाचन शक्ति को बढ़ा कर कब्ज की समस्या में लाब देता है इसके अलावे यह थाइरॉइड में भी काफी लाबदायक होता है चुकंदर चुकंदर शरीर में खून की कमी को दूर करने में सहायक है इसके अलावा यह ब्लड प्रेशर को नियंतरत करने में मदद करता है साथ ही वजन भी घटाता है चुकंदर दिल के लिए अच्छा होता है और कैंसर से बचाता है यह एंटि ऑक्सिजिटन्ट से भरपू निम्बू त्वचा बालो आंखों के लिए बहुत लाबकारी होता है यह कैंसर रोपने और ब्लड प्रेशर को नियंतरत करने में मदद करता है निम्बू को बहतर पाचक माना जाता है यह सकरवी रोग से बचाता है साथ ही विटमिन सी आपकी रोग प्रतिरोधक शमता को म में मदद करता है कैंसर के लिए यह काफी लाबप्रद है यह रोग प्रतिरोधक शमता को मजबूत करता है गाजर गाजर आखों के लिए बेहत फायदेमंद होती है इसके अलावा कब्ज की समस्या में भी फाइदा पहुचाता है इसमें कैंसर प्रतिरोधक गुण भी लाता है कोलिस्ट्रॉल को कम करने और हिदय की सुरक्षा करने में भी यह सहायक है अनानास यह हड्डियों के शरण को रोक कर उन्हें मजबूत बनाता है इसके लावा यह पाचन तंद्र को बहतर बनाकर इससे संबंधित परिशानियों को दूर करता है दस्त रोकने और सर्द सायक होता है जिसके लावा यह शरीर में जलकी आपूर्ति करने में सक्षम है और बढ़ियां एंटियॉक्सिडन भी है आलू बुखारा यह फाइबर से भरपूर होता है जो कब्ज की समस्या में बेहत लाबकारी सिद्ध होता है कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए भी आलू बुखारा फाइदे मुंद होता है साती साथ रिदय रोगों से भी यह लोगों को बचाता है प्याज गर्मी में राहत दिलाने के लिए उप्योग किया जाता है इसके इलावा यह फंगस रोधी गुणों के किसी भी प्रकार के स्किन इंफेक्शन या एलर्जी से बचाता है यह हार्ट अटैक के रिस्ट को भी कम कर कोलेस्ट्रॉल के स्थर को घटाता है शकरकंद शकरकंद फाइबर से भरपूर होने के कारण उर्जा देने के साथ ही वजन कम करने में सहायता करता है यह हड्यों को मजबूत कर कैंसर से लड़ने में मदद करता है पत्ता गोबी, पत्ता गोबी को अपने डाइट में जरूर शामिल करें, आप कब्ज और अपच जैसी समस्याओं से पूरी तरह से निजाद पा सकते हैं, साथ ही ये बैड कॉलिस्ट्रॉल को भी कम करता है अख्रोट अख्रोट आपके दिमागी श्रमता को बढ़ाता है और हिदे रोगों से बचाव कर कैंसर से लड़ने में मदद करता है, ये कॉलिस्ट्रॉल घटाने के मामले में भी मददकार है अंजीर, अंजीर का सेवन रप्तच्राप को नियंद्रित कर स्ट्रोक से बचाता है, इसके लावा ये कैंसर से लड़ने और वजन घटाने में भी सहायक होता है ये खास तोर से कॉलिस्ट्रॉल के स्टर को कम कर वजन कम करने में सहायक होते हैं, इसके लावा ये हार्ट अटाक और डाइबिटीज के मरीजों के लिए भी बहुत फाइदे मन्द होता है, ये कब्ज की समस्या को भी खत्म करता है उमीद है ये तमाम जानकारियां आपके बेहत काम आएंगी, इसी तरह की हेल्थ टिप्स के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें अगर अभी तक आपने हमारे चैनल हेल्थ इंडिया को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, धन्यबाद करें